फ्रेंड्स एंड welcome दोस्तों, Vishesh Gyan के video सेशन में स्वागत है। दोस्तों जो मेरा ये video है, इस टॉपिक का नाम है कम्युनिकेशन स्किल, यानी कि सॉफ्ट स्किल का एक पहला पार्ट है, जिसमें हमने सीरीज में video कवर किया है। और इससे पहले हमने तीन video बताया जिसमें क्या बनाया। पहले में मैंने बनाया इंट्रोडक्शन बनाया कि इस video के कोर्स में क्या है, उसके बाद में हमने कम्युनिकेशन के बारे में बताया, उसके सिग्निफिकेंस के बारे में बताया है। और ये जो थर्ड video है इस सीरीज का, इसमें हम कवर करने जा रहे हैं कि what is communication, communication ये है क्या, कम्युनिकेशन से हम क्या समझते हैं। तो कम्युनिकेशन से क्या समझते हैं दोस्तों, तो इसका जो टॉपिक है इस video का, इसमें हम कवर करेंगे what is communication, what is effective communication and component of effective communication, यानी कि जो इफेक्टिव कम्युनिकेशन है उसके क्या क्या पहलू है, क्या क्या कंपोनेंट है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो आइए हम छोटे बेसिक कंसेप्ट के साथ ही इस टॉपिक को कवर करते हैं एक एक करके। जो पहला हमारा जो टॉपिक है, यानी कि हम कम्युनिकेशन के इंट्रोडक्शन से बात करते हैं। कम्युनिकेशन का इंट्रोडक्शन क्या है, कम्युनिकेशन का क्या मतलब है? कम्युनिकेशन का मतलब है कि ये हमारे लाइफ का ऐसा पार्ट है जिसको हम अलग नहीं कर सकते हैं। विदाउट कम्युनिकेशन हमारा लाइफ का एग्जिस्टेंस नहीं है। दूसरा जो पॉइंट हम बात करेंगे, various means are used to communicate with each other. बहुत सारे तरीके होते हैं कम्युनिकेशन का मतलब ये नहीं है कि हम वर्बल बातें कर रहे हैं, हम किसी को कोई शब्द बोल रहे हैं उसी से हमारा कम्युनिकेशन होगा। कम्युनिकेशन के कई तरीके, इशारों में भी कम्युनिकेशन हो जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि जैसे ट्रेन को चलते हुए देखते हैं, अगर ग्रीन लाइट होता है तो हमारे ट्रेन को चलना है, अगर रेड लाइट हो गया तो ट्रेन को बंद होना है। ये क्या है, कम्युनिकेशन का पार्ट है। तो कम्युनिकेशन के कई तरीके हो सकते हैं। उसी तरह से रिसेंट सर्वे के अनुसार पता चला है कि कम्युनिकेशन एक ऐसा पार्ट है भी किसी भी अचीवर को, किसी भी सक्सेसफुल पर्सन को किसी दूसरे के लाइफ से, सोसाइटी से, उसके वर्क प्लेस में डिफ्रेंशिएट पैदा करता है। यानी कि कम्युनिकेशन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे लाइफ का, और उसको यूज करके हम अपने लाइफ में ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम डेफिनेशन की बात करें, परिभाषा की बात करें कम्युनिकेशन का, तो कम्युनिकेशन की हम थ्योरेटिकल परिभाषा की बात करें तो बहुत सारे ऐसे विद्वान हैं, बहुत सारे ऐसे नॉलेजेबल लोग हैं जो अलग अलग तरह से कम्युनिकेशन को डिफाइन किया है। अगर हम पहला डेफिनेशन का बात करें न्यूमान एंड चार्ल्स के द्वारा, तो इनके अनुसार जो है communication is an exchange of facts, ideas, opinion और emotion by two और मोर पर्सन। कम्युनिकेशन क्या है, एक्सचेंज है, एक आदान प्रदान है, किसका, फैक्ट्स का, आइडिया का, ओपिनियन का, इमोशन का, एक दूसरे के बीच में, उसको हम क्या बोलते हैं, कम्युनिकेशन बोलते हैं। वही अगर हम लिटिल पीटर के अकॉर्डिंग हम कम्युनिकेशन को डिफाइन करते तो क्या है, communication is the process by which information is transmitted between individuals and और organisation so that an understanding response results. क्या है कम्युनिकेशन, क्या है, ये सेम बात है कि कम्युनिकेशन क्या है, information is transmitted between individual, किसी इंडिविजुअल के बीच में कोई हम इन्फॉर्मेशन का ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं, एक दूसरे से ट्रांसमिट करते हैं, चाहे किसी ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, कम्युनिकेशन बोलते हैं। उसके बाद अगर हम ब्राउन के, जीजी ब्राउन के अकॉर्डिंग हम कम्युनिकेशन को डिफाइन करें तो इन्होंने बोला है कि communication is transfer of information from one person to another whether or not it elicit confidence, but the information transfer must be understandable to the receiver. कहने वाला है कि अगर हम किसी भी इंफॉर्मेशन को ट्रांसफ़र कर रहे हैं और सामने वाला उस इंफॉर्मेशन से अवगत नहीं है, उसको समझ नहीं पाता है, उस पर रिस्पॉन्ड नहीं कर पाता है, तो उसको हम कम्युनिकेशन नहीं कहेंगे। यानी कि कहने का मतलब ये है कि कम्युनिकेशन का मतलब ये है कि हम इंफॉर्मेशन का ट्रांसफ़र तो करते हैं, लेकिन रिसीवर एंड पर भी उसको समझने की ज़रूरत है। अगर उसको समझ रहा है, उस पर रिस्पॉन्ड कर रहा है, तो उसको हम बोलते हैं कम्युनिकेशन। अगर हम डेविस के अनुसार कम्युनिकेशन को डिफाइन करें तो डेविस ने बोला है कि communication is a process of passing information and understanding from one another. ये भी यही बात है कि इन्फॉर्मेशन, देखिए इन्फॉर्मेशन का ट्रांसफॉर्मेशन ट्रांसफ़र तो है ही, एक दूसरे से अगर इन्फॉर्मेशन का ट्रांसफ़र करते हैं वही कम्युनिकेशन है, लेकिन वही है कि एक दूसरे को समझ में भी आना चाहिए। यानी कि जो ट्रांसमीटर है, जो रिसीवर है, यानी कि जो बोल रहा है, जो सुन रहा है, या जो कम्युनिकेट कर रहा है, जो इन्फॉर्मेशन दे रहा है और जिसको लिए दे रहा है, अगर वो चीज़ को नहीं समझता है तो कम्युनिकेशन का कोई मतलब नहीं है। अब आइए हम एक्चुअल में जो कम्युनिकेशन का इन सब डिफिनेशन को मिला के हम इसको समराइज करें और अगर हम कम्युनिकेशन को डिफाइन करें कि क्या होगा डिफिनेशन ऑफ जो है कम्युनिकेशन का, तो हम अगर इन शॉर्ट में कम्युनिकेशन का बात करें तो क्या है, ये काइंड ऑफ शेयरिंग है, किसका, इंफॉर्मेशन का, आइडिया का, इमोशन का, ओपिनियन का, फैक्ट्स का, और ये किसके बीच में होता है, दो या दो से अधिक लोगों के बीच में होता है। अगर हम किसी भी तरह के शेयरिंग करें, किसी चीज़ का आइडिया हो, इमोशन हो, ओपिनियन हो, फैक्ट हो, इन्फॉर्मेशन हो, एक दूसरे के बीच में, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कम्युनिकेशन बोलते हैं। और कम्युनिकेशन ऐसा चीज़ है कि वर्ल्ड में कहीं भी आपके जीवन के हर पहलू में इसका बहुत ही उपयोग है और हर जगह आप यूज करते हो। किसी भी लेवल पर आप चले जाइए, अपने बच्चों से बात कीजिए, अपने फैमिली से बात कीजिए, अपने वर्क प्लेस में बात कीजिए, अपने कलीग के साथ बात कीजिए, कहीं भी जाइएगा कम्युनिकेशन ऐसा पहलू है जिससे आप वंचित नहीं रह सकते हैं। तो इसलिए कम्युनिकेशन जो हमारे हर लाइफ के हर पहलू में, हर मोमेंट में इसकी ज़रूरत है। अब दोस्तों हम नेक्स्ट जो टॉपिक डिफर कर जो एक्सप्लेन करेंगे वो क्या है, इफेक्टिव कम्युनिकेशन की बात करेंगे। इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या है, तो इफेक्टिव कम्युनिकेशन का सिंपल मीनिंग है कि अगर हम कोई इन्फॉर्मेशन किसी को दे रहे हैं और कम्प्लीटली जो हमारा जो मैसेज है या इन्फॉर्मेशन है वो समझ के उस पर रिस्पॉन्ड कर रहा है, एक्नॉलेज कर रहा है, तो उसको हम बोलते हैं इफेक्टिव कम्युनिकेशन। कहने का मतलब ये है कि हम जो कहना चाहते हैं वो क्लियर कट हो और जिसके बारे में जिससे कहना चाहते हैं उस चीज़ को अच्छे से समझ कर उसको वो रिस्पॉन्ड करें, तो उसको हम क्या बोलते हैं, कम्युनिकेशन बोलते हैं। और वो उसको हम इफेक्टिव कम्युनिकेशन तभी बोल पाएंगे क्योंकि अंडरस्टेबल हो, जिसके लिए हम बोल रहे हैं वो चीज़ों को समझ के उस पर रिस्पॉन्ड करें, इस पर एक्नॉलेज करें। जैसे बोलते हैं we can not stop communicating but do we communicate effectively. कहने मतलब कि देखिए कम्युनिकेशन तो सब लोग करते हैं, लेकिन अगर उस चीज़ को इफेक्टिव नहीं होना चाहिए, मतलब जो चीज़ सही में सामने वाला उसको सही नहीं समझ पाया, हमारा जो कहने का मतलब है उसका मतलब वो नहीं निकाल पाए, तो उसको इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं बोलेंगे। और इफेक्टिव कम्युनिकेशन में जो फीडबैक होता है, जो एक्नॉलेजमेंट होता है, जिस पर आदमी रिस्पॉन्स करता है, उसका बहुत ही बड़ा फैक्टर है। अगर सामने वाला रिस्पॉन्ड करेगा तभी आप डिसाइड कर पाइए कि मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ उसको वो समझा कि नहीं, और समझा तो उसका मीनिंग क्या है, वो हमारे जो कहने का मतलब है अच्छे से समझ के मुझे अच्छे से रिस्पॉन्स कर रहा है। उसके बाद हम आते हैं कंपोनेंट ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन में इफेक्टिव कम्युनिकेशन किन किन बातों पर ध्यान देने की जरूरत है। इफेक्टिव कम्युनिकेशन तभी माना जाएगा जब कुछ चीज़ें उसमें से निकल के आएंगी, उसके क्या क्या कंपोनेंट, क्या क्या पहलू हैं जो हम इसको हम इफेक्टिव कम्युनिकेशन के द्वारा डिसाइड कर सकते हैं और उसी को इफेक्टिव कम्युनिकेशन बोले हैं। तो पहला जो पॉइंट है वो है consciousness and clarity. Consciousness clarity का मतलब ये है कि आपको जो बात बोलना चाह रहे हैं उसमें क्लियर हो और वो समझ, समझ में आए। जो आप ऑडियंस हो, चाहे जो आपका श्रोता है, चाहे जिसको आप, आपका रिसीवर हो, जिससे आप कुछ बोल रहे हैं, बता रहे हैं और उस बात को उसके लेवल का नहीं है, उसके समझने लायक नहीं है, उसमें क्लियरिटी नहीं है, तो उसका तब हम उसको इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं बोलेंगे। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल है, कोई आपके सामने कोई आदमी से आप कुछ बात बोले, आपसे पानी उसको लेना है, लेकिन उसको साइंस का नॉलेज नहीं है, आप बोलते हैं मुझे एच टू ओ दो, चाहे बोलते हैं मुझे कि डाई हाइड्रोजन ऑक्साइड दो, तो वो समझ नहीं पाएगा कि एच टू ओ क्या है। और वही कोई आपका साथ का पढ़ा लिखा आपके लेवल का बंदा है, उसको केमिस्ट्री के बारे में मालूम है, उसको आप बोलिएगा मुझे एच टू ओ चाहिए, चाहे डाई हाइड्रोजन ऑक्साइड चाहिए, तो समझ जाएगा कि ये पानी मांग रहा है। तो यही है कहने का मतलब कि कॉन्शियसनेस एंड क्लैरिटी का मतलब ये है कि हमारे जो मैसेज में, हमारे इन्फॉर्मेशन में, हमारे फैक्ट में, हमारे ओपिनियन में एक क्लैरिटी होना चाहिए, कॉन्शियसनेस होना चाहिए कि सामने वाला चीज़ को समझ जाए और उस पर वो रिस्पॉन्ड करे। तो पहला जो पॉइंट है वो कॉन्शियसनेस एंड क्लैरिटी है। सेकेंड पॉइंट क्या है, कन्विक्शन एंड कॉन्फिडेंस। कन्विक्शन का मतलब क्या है कि जैसे बोला जाता है नहीं कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने बोला था कि no tears in the writer, no tears in the reader. मतलब कहने कि जिस भाव से आप इंफॉर्मेशन दे रहे हैं उसी भाव से उस, उसको समझ में आना चाहिए, उस भाव से उसको लेना चाहिए, उसको चीज़ को लेना चाहिए, यानी कन्विक्शन होना चाहिए और <clears throat> कन्विंस होना चाहिए आपके बातों से, आपकी इन्फॉर्मेशन से, और कॉन्फिडेंस भी होना चाहिए। तो, तो दूसरा जो पहलू है ये क्या है, कन्विक्शन एंड कॉन्फिडेंस है। तीसरा क्या है, जेन्युइननेस इंटरेस्ट। जेन्युइननेस एंड इंटरेस्ट का मतलब है कि जो आपका इन्फॉर्मेशन होना चाहिए जेन्युइन होना चाहिए, तभी सामने वाला इंटरेस्ट लेगा। अब तो जेन्युइन होने का कब होगा, जब जेन्युइन हो, तो रियल हो, और उसमें आप इंटरेस्ट लेके उस चीज़ को आप ट्रांसफ़र कीजिए, तभी उसी रिसीवर भी उसी भाव से उसको ले और समझे, तभी हम उसको बोलते हैं इफेक्टिव कम्युनिकेशन। और जो चौथा पॉइंट है एम्पैथी एंड टाइमिंग सेंस। इसके respect your audience, treat them with courtesy and politeness. जो अपना का ऑडियंस है आपको उसको उस तरह से ट्रीट करना चाहिए, उसको उस, उस फ्रेम में जाके आपको इन्फॉर्मेशन देना है, तो आप उसको हम बोलते हैं क्या, इफेक्टिव कम्युनिकेशन। इसको हम एम्पैथी और टाइमिंग सेंस से मिलाते हैं। और लास्ट जो पॉइंट है वो है ब्रेविटी एंड इफेक्टिवनेस। ब्रेविटी का मतलब होता है संक्षिप्तता, यानी कि कहने का मतलब ये है कि इन्फॉर्मेशन कोई देना है उसको इतना बढ़ा चढ़ा के घुमा फिरा के नहीं बोलिए कि सामने वाला उसको समझ ही नहीं पाए। छोटी सी बात को आप ऐसे बोल रहे हैं कि उसमें से सही मीनिंग नहीं निकल पा रहा है। तो बातों में क्या संक्षिप्त होना चाहिए, क्रिस्प होना चाहिए और इफेक्टिव होना चाहिए। बोला जाता है ना कि शेक्सपियर ने कहा है brevity is the soul of wit, यानी जो संक्षिप्तता है वो हमारे क्या है, आत्मा से रिलेटेड है। उसका कहने का मतलब ये है कि जो संक्षिप्तता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इफेक्टिव कम्युनिकेशन में। संक्षिप्त में बोलिए लेकिन सही बोलिए, टू द पॉइंट बात कीजिए। ऐसा नहीं कि दो लाइन के बाद को चार लाइन में बोल रहे हैं, चार लाइन बोलने कोई मतलब नहीं है। आपका जो एक्चुअल इन्फॉर्मेशन है वो नहीं जा पाएगा, उससे कुछ गलत इन्फॉर्मेशन और एम्बिग्यूटी आ जाएगी आपके इन्फॉर्मेशन में। तो सामने वाला जो आपका रिसीवर है, चाहे जिसके आपके लिए बोल रहे हैं, जिससे बातें कर रहे हैं, जिसको कम्युनिकेट कर रहे हैं, जिसको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, वो इन चीज़ों को सही से समझ नहीं पाएगा। तो ये रहा कंपोनेंट ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन जो मैंने बताया, पांच: consciousness and clarity, conviction and confidence, genuineness and interest, empathy and timing sense, brevity and effectiveness. ये बहुत ही जरूरी है। इसको अगर आपका इन्फॉर्मेशन इस तरह से अगर दे रहे हैं और इस चीज़ों को, सब चीज़ों को फॉलो कर रहा है इसको, तो हम बोलेंगे कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन। अब आइए हम एक एग्जाम्पल देते हैं कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन को आप कैसे समझेंगे। जैसे पहला एग्जाम्पल है, जब आप इसको सेंटेंस को पढ़िए, woman without her man is nothing. अब इसको हम कई तरह से इसको हम इनकोड कर सकते हैं। जैसे देखिए, woman comma without her man comma is nothing. अब इसका मतलब, मतलब क्या है, woman without her man is nothing, इसका मीनिंग कुछ और है। और इसी में हम कॉमा का पोजीशन है जो चेंज कर दें, वोमन के बाद और विदाउट हर के बाहर के बाद लिख देते हैं woman without her man is nothing. इसमें है कि वोमेन, जो सेकंड सेंटेंस है, woman without her man is nothing, माने जो औरत है बिना मैन के कुछ नहीं है। और दूसरा मतलब क्या, woman without her man is nothing, woman जो उसके बिना मैन कुछ नहीं है। देखिए केवल कॉमा का पोजीशन चेंज करने से क्या हुआ, मीनिंग चेंज हो गया, हर आपके सेंटेंस का मतलब चेंज हो गया। तो आप देख सकते हैं कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन का क्या इंपॉर्टेंस है और कैसे हम इसको मीनिंग को चेंज कर सकते हैं और सामने वाला किस तरह से समझ रहा है, चाहे हमें किस तरह से उसको समझाना है। अब दूसरा एग्जाम्पल अगर देख सकते हैं, जैसे kill him not leave him. अब देखिए इसमें बस कॉमा हम चेंज करेंगे, किल हिम के बाद कॉमा दे दिए, not leave him, kill him not leave him मतलब कि उसको मार दो, छोड़ो मत। और दूसरा है kill him not, comma change कर दिए, नॉट के बाद कॉमा आ गया और लीव हिम, इसका मतलब चेंज हो गया, किल हिम नॉट, उसको मत नहीं मारना, उसे छोड़ दो। देखो एक कॉमा के चेंज करने से पूरा सेंटेंस का मीनिंग चेंज हो गया। तो इसी को बोलते हैं इफेक्टिव कम्युनिकेशन दोस्तों। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि जो इफेक्टिव कम्युनिकेशन होना चाहिए, कम्युनिकेशन का मतलब ये नहीं कि हम कुछ भी बोले जा रहे हैं, कुछ भी समझने वाला समझ रहा है, मैं कुछ भी बोल रहा हूँ। अगर आपका पर्पस पूरा नहीं हो रहा, आपको एक्नॉलेजमेंट नहीं मिल रहा, आपको रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा, आप जो मैसेज देना चाहते हैं वो सामने वाला उसको नहीं समझ पाता है, तो उसका कोई मतलब नहीं है। इसलिए हमें कम्युनिकेशन से इंपॉर्टेंस है कि हमें इफेक्टिव कम्युनिकेशन होना चाहिए। तो दोस्तों आगे आप टाइम इस वीडियो को समराइज करने का, इस वीडियो को कंक्लूड करने का। तो इसमें मैंने क्या बताया, मैंने इसमें बताया कि कम्युनिकेशन क्या है, कम्युनिकेशन किसे कहते हैं, उसको कई डेफिनेशन है, कई विद्वानों के द्वारा दिए हुए डेफिनेशन को मैंने एक्सप्लेन किया। उसके बाद मैंने समराइज किया और एक, एक जनरल मीनिंग बताया कि कम्युनिकेशन क्या होता है। मेनली क्या होता है, कम्युनिकेशन जो होता है ट्रांसफर होता है, आपके मैसेज जो देते हैं किसी को, इन्फॉर्मेशन हो सकता है, ओपिनियन हो सकता है, फैक्ट हो सकता है, इमोशन हो सकता है, और उसके बाद वो सामने वाला उस पर रिस्पॉन्ड करे, सही से फीडबैक दे, उसको हम क्या बोलते हैं, कम्युनिकेशन बोलते हैं। उसके बाद हमने बताया कि इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या है। उसके बाद हमने बताया कंपोनेंट ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या होना चाहिए, इफेक्टिव कम्युनिकेशन के लिए क्या क्या कंपोनेंट, तो मैंने बताया कॉन्शियसनेस जैसे हो गया, क्लैरिटी, कन्विक्शन एंड कॉन्फिडेंस हो गया, जेन्युइननेस होना चाहिए, इंटरेस्टेड होना चाहिए, एम्पैथी एंड टाइमिंग सेंस जुड़ा होना चाहिए, ब्रेविटी एंड इफेक्टिवनेस होना चाहिए, उसमें कि संक्षिप्तता होना चाहिए, तभी हम जाके हम एक इफेक्टिव कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि ये जो video है Communication Skills है और पार्ट जो है ये कि मैंने इसमें एक्सप्लेन किया, जो आपका जो video का ये पार्ट थर्ड है, इसमें What is communication को मैंने बताया, उसके related effective communication component effective communication को बताया, उसको हम एक एक करके एक्सप्लेन किया। अगर दोस्तों आप पहले का video नहीं देखे हैं तो उसको देख लीजिए, और एक सीरीज में video है, एक episodes की तरह है, 1 2 3 या 30 पार्ट्स में मैंने कवर करना है Communication Skills को, ताकि आप आने वाले कॉन्सेप्ट को भी अच्छे से समझ पाए। और दोस्तों अब मैं इसको कंक्लूड करते हुए ये बोलता हूँ कि अपने लाइफ को आप इंजॉय कीजिए, अपने गोल के प्रति अग्रसर होकर काम कीजिए, ताकि आपका आने वाला जो समय हो वो बहुत ही सुंदर और सुहावना हो। Thank you दोस्तों, मिलते हैं हम आपसे नए video में नए कंसेप्ट के साथ। तब तक आप अपने लाइफ को एंजॉय कीजिए।